आपका गर्लफ्रेंड से ब्रेकअप हो गया हो या फिर आपने उसका नंबर ब्लॉक कर दिया हो तो सावधान हो जाइए, क्योंकि आपकी एक्स गर्लफ्रेंड बदला लेने के लिए आपके प्राइवेट वीडियो को शेयर कर समाज के सामने आपको शर्मसार कर सकती है। जी हाँ, एक ऐसा ही सनसनीखेज मामला सामने आया है जहां बॉयफ्रेंड ने अपनी एक्स गर्लफ्रेंड का नंबर ब्लॉक कर दिया तो महिला ने युवक के सेक्स वीडियो को सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। जब तक आपकी गर्लफ्रेंड से दोस्ती है तब तक ठीक है, लेकिन यदि बीच में ब्रेकअप हो गया तो फिर दुनिया में गर्लफ्रेंड से बड़ा दुश्मन कोई नहीं। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं कि हाल ही में ब्रिटेन में एक सनसनीखेज घटना सामने आई है, जहां एक महिला ने अपने एक्स से बदला लेने के लिए यूट्यूब पर सेक्स वीडियो अपलोड कर दिया। ये महिला बदले की आग में इतना जल रही थी कि उसने इस शख्स के परिवार वालों को प्राइवेट तस्वीरें भी भेज दी। हालांकि 50 साल की हिलेरी को इस घटना के बाद गिरफ्तार कर लिया है। हिलेरी इस बात से खफा थी कि उसके एक्स ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर उसे ब्लॉक कर दिया था। इस महिला ने अपने एक्स के पिता को प्राइवेट तस्वीरें भेजी, वहीं इंस्टाग्राम पर अपने एक्स की बेटी को कई प्राइवेट वीडियो भेजे। उन्होंने इन वीडियो के जरिए अपने एक्स का मजाक भी जमकर उड़ाया। यूट्यूब पर भी इस महिला ने अपने एक्स के सेक्सुअल वीडियो को पोस्ट किया। हालांकि वीडियो को सेक्सुअल कंटेंट के चलते तुरंत डिलीट कर दिया गया था। हिलेरी ने अपने एक्स की बेटी को कहा कि अब पूरी दुनिया तुम्हारे पिता की हरकतों को देख सकती है। हिलेरी ने अपने एक्स की बेटी को मैसेज में यह भी लिखा कि मेरे ऑफिस में काम करने वाले कई लोग तो तुम्हारे पिता पर बहुत हंस भी रहे थे। उन्होंने इसके अलावा यह भी लिखा कि तुम देख सकती हो कि तुम्हारे पिता के दिमाग में हर समय क्या चलता रहता था, वो एक निर्लज्ज इंसान है। हिलेरी के एक्स के पिता इन तस्वीरों से काफ़ी डिस्टर्ब हो गए थे और उन्होंने इन तस्वीरों को डिलीट कर दिया था। हालांकि उन्हें यह डर सता रहा है कि कहीं उनका बेटा अपनी प्राइवेसी हनन होने के बाद कोई गलत कदम ना उठा ले। प्रेस्टन कोर्ट की जज सुजैन गोडार्ड ने उनकी हरकत को बेहद शर्मनाक बताया। गौरतलब है कि इस साल ब्रिटेन में रिवेंज पॉर्न के अपराधीकरण की घोषणा की गई थी। इसमें कहा गया था कि अपने एक्स के सेक्स टेप लीक करने पर या प्राइवेट तस्वीरें वायरल करने पर दो साल की सज़ा है। हालांकि हिलेरी वॉर्ड जेल की सज़ा काटने से बच गई है और उन्हें कम्युनिटी सर्विस और अनपेड वर्क की सज़ा मिली है।